Bihar दर्शन के लिए राज्य सरकार 11 करोड़ की राशि खर्च कर रही है। इतने सारे पैसे बिहार सरकार स्कूल में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं के शैक्षणिक भ्रमण में खर्च करेगी। यानी कि बिहार सरकार बिहार दर्शन योजना के तहत शैक्षणिक भ्रमण के लिए पैसे की स्वीकृति की है और सभी जिलों के बच्चों को शैक्षणिक भ्रमण के लिए लेकर जाया जाएगा। इस बारे में जितनी जानकारी मिली है, उस जानकारी के मुताबिक बिहार दर्शन योजना के तहत सरकार बिहार में मौजूद सभी स्कूलों को बीस हजार रुपये दे रही है ताकि उस पैसे का इस्तेमाल करके उक्त विद्यालयों में पढ़ने वाले छात्रों को शैक्षणिक भ्रमण के लिए लेकर जाया जा सके। साथ ही साथ दर्शन योजना के तहत सरकार और भी क्या कुछ करेगी, सब कुछ आपको इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मुख्यमंत्री बिहार दर्शन योजना के तहत सरकार बिहार राज्य के सभी स्कूलों के बच्चों को भ्रमण करवाने के लिए बजट निकालती है और इसके लिए सभी स्कूलों को बीस हजार रुपये भी दिए जाते हैं। आपको बता दें कि केवल पटना जिले में एक सौ छियानवे स्कूलों को भ्रमण के लिए राशि उपलब्ध करा दी गई है और इस योजना के तहत हर स्कूल के 50 छात्रों को शैक्षणिक भ्रमण के लिए लेकर जाया जाता है। हालांकि यहाँ पर बच्चों की संख्या घटाया या बढ़ाया भी जा सकता है। बच्चों की संख्या अगर बढ़ जाए तो वैसी स्थिति में सरकार बीस हजार के पैसे की लिमिट नहीं बढ़ाती, बल्कि स्कूलों को अपने किसी दूसरे कोष से खर्च करने होते हैं पैसे। हालांकि बिहार दर्शन योजना का लाभ सभी विद्यालय के विद्यार्थियों को नहीं मिलता, बल्कि इसके लिए राज्य के सभी कुछ चुनिंदा विद्यालयों को ही दिया जाता है। इसके लिए सभी स्कूलों को मुख्य रूप से ये निर्देश भी दी जाती है कि वो अपने स्कूल के विद्यार्थियों को साल में कम से कम एक बार शैक्षणिक भ्रमण के लिए लेकर जाएं और सरकार के द्वारा दिए गए बीस हजार रुपये को भ्रमण के लिए ही खर्च करें। हालांकि शैक्षणिक भ्रमण ले जाने के बाद सभी विद्यालयों को इस बात की सूचना विभाग तक भी पहुंचानी होती है कि स्कूल के इतने छात्रों को बिहार दर्शन पर ले जाया गया है। इसके लिए एक सप्ताह का समय अंतराल भी दिया जाता है। इसी एक सप्ताह के अंदर सभी स्कूलों के शिक्षकों को विभाग के पास इस बात का हिसाब किताब देना होता है। बिहार दर्शन योजना के तहत सभी मध्य विद्यालय अपने विद्यालय के बच्चों को ऐतिहासिक जल संचय, धार्मिक स्थल जैसे तमाम पर्यटन स्थल पर लेकर जाते हैं और वहां पर उन तमाम जगहों को घुमाने के साथ साथ जगहों से जुड़ी जानकारी भी देते हैं। सरकार के द्वारा भेजे गए पैसे के बाद भी अगर कोई विद्यालय अपने विद्यालय के बच्चों को भ्रमण पर नहीं लेकर जाता है तो उसके लिए विद्यालय को लिखित तौर पर कारण भी बताना होता है। आपको बता दें कि राज्य के कुल अड़तीस जिलों के लगभग पचपन सौ राजकीय, राजकीयकृत अल्पसंख्यक और उत्क्रमित माध्यमिक विद्यालयों के साथ साथ उच्च माध्यमिक विद्यालय और अनुदानित माध्यमिक विद्यालय के छात्र छात्राओं को भ्रमण पर लेकर जाया जाएगा और इसके लिए राशि की स्वीकृति 22 जनवरी को दे दी गई है। 22 जनवरी को ही विभाग की तरफ से ये सूचना भी दे दी गई है कि आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर सभी विद्यालय को अपने विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों के साथ भ्रमण पर जाना है।
और बिहार दर्शन करवाकर जब बच्चों के साथ शिक्षक लौट आएंगे तो उसके बाद भ्रमण का पूरा हिसाब किताब करके एक रिपोर्ट तैयार करना है और उस रिपोर्ट को विभाग के पास जमा कर देना है। बाकी कुल मिलाकर बात यही है कि इस साल यानी कि 2022-23 के शैक्षणिक सत्र के लिए राशि का आवंटन कर दिया गया है और अब उन सभी विद्यालयों के बच्चों को बिहार दर्शन का मौका भी मिलेगा। इस बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।